विडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल तो लाइक, सब्सक्राइब करें और विडियो को शेर करें आज के इस विडियो में हम बात करेंगे अमेरिका और ब्रितेन की तो चलिये जानते हैं आज के लेटिस्ट न्यूज अपडेट अमेरिका ब्रितेन के बाद रूस ने भी की युएनसी में बदलाव की वकालत दिल्ली में सरगेई लावरोव ने दिया बयान रूस के विडेश मंत्री लावरोव ने कहा कि आज जी बीस बैठक को संबोधित करते हुए प्रधान मंत्री मोदी ने एक संतुलित और जिम्मेदार स्थिती प्रस्तुत की सन्युक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशद में बदलाव की बात अब तेजी से बढ़ रही है। दिल्ली में रूस के विडेश मंत्री सरगेई लावरोव ने कहा कि यह सन्युक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशद में सुभार का सही समय है। साथ ही उन्होंने यूक्रेन और रूस आक्रमन पर कहा कि प्रत्यक राज्य को किसी अन्य राज्य की संप्रभुता और ख्षेत्रिय अखंता का पालन करना चाहिए। रूस के विदेश मंत्री लावरोव ने कहा कि आज जी 20 बैठक को संबोधित करते हुए प्रधान मंत्री मोदी ने एक संतुलित और जिन्मेदार स्थिती प्रस्तुत की। वह केवल कुछ अलग थलग व्यक्तिगत सिती के बारे में नहीं बोल रहे थे क्योंकि पश्चिम भूराजनीतिक तस्वीर को विभाजित करने की कोशिश कर रहा है। पीम मोदी ने दुनिया भर में सिती का आकलन किया। दिल्नी में रूसी विदेश मंत्री लावरोव ने कहा कि यदी हम इन देशों को पश्चिम देशों देखे तो वे भूमी पर कबजा कर रहे थे और लोगों का शोशन कर रहे थे। दुर्भाग्य से पश्चिम ने अपनी लवपनिवेशिक आत्तों को नहीं छोड़ा। पश्चिम अभी भी वैश्विक समुदाय के हितों पर विचार किये बिना अपने हितों को बढ़ावा दे रहा है। साथ ही उन्होंने अमेरिका पर निशाना साथते हुए खेल खेलने का आरोप लगाया। आगे उन्होंने कहां कि हम भारत के जिम्मेदार रुख की सराहना करते हैं। साथ ही कहां कि हम अलग-थलग महसूस नहीं करते। पश्चिम अब खुद को अलग-खलग कर रहा है। अगर पश्चिम इतना ही लोकतांत्रिक है तो वे अंतराश्चिय स्तर पर लोकतांत्रिक सिधानतों को लागू क्यों नहीं कर सकते। अमेरिका ने UNSC में परिवर्तन की वकालत की थी। बुद्वार को अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता जेड तरार ने कहा कि यहाँ UNSC में बदलाव का समय है। यहाँ एक कठिन और लंबी प्रक्रिया है। लेकिन बाइडन सरकार में ऐसा कोई नहीं है जो कहता हो कि वे परिवर्तन नहीं देखना चाते हैं। उन्होंने कहा कि अमेरिका UNSC में परिवर्तन का समर्थन करता है। गौर्तलब है कि भारत UNSC में एक स्थाई सीट की वक्तालत करता रहा है। सुरक्षा परिशद के अधिकांच देश भारत के समर्थन में भी है। ब्रिटेन की लिस्ट्रस ने सन्युक प्राष्ट्र सुरक्षा परिशद में बदलाव की बात कही थी। उन्होंने कहा था कि मौजूदा संगठन सही से काम नहीं कर रहा है। इसलिए इसमें नए सिरे से बदलाव किया जाना चाहिए। जस ने ये भी कहा कि दुन्या में भारत की ताकत तेजी से बढ़ रही है। ऐसे में भारत को बड़ी जिनमेदारी मिलनी चाहिए।